नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Genius Chalk पर। और इस वीडियो में हम देखेंगे कि Twitter को legal shield कैसे लूज़ करना पड़ा और उस पर कम्युनल सेंटिमेंट्स को बढ़ाने का आरोप क्यों लगा। Twitter ने अपना सेफ हार्बर इम्यूनिटी खो दिया है क्योंकि ये स्टैट्यूटरी ऑफिसर्स को अपॉइंट नहीं कर पाया जो कि गवर्नमेंट ने कहा था नए I T कानूनों के तहत। तो देखिए, I T act दो हज़ार के तहत कानून में कुछ चेंजेस लेकर आए गए थे और फरवरी में जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, यूट्यूब, Twitter, व्हाट्सएप, फेसबुक, सभी को नए I T guidelines को फॉलो करना था। तो उन सभी ने तो किया, लेकिन Twitter इसको फॉलो नहीं कर पाया और स्टैट्यूटरी ऑफिसर्स ये अपॉइंट नहीं कर पाया। इस वजह से अब Twitter पर जो भी कंटेंट शेयर किया जाएगा, अगर वो अनलॉफुल होगा India में, तो Twitter के ऊपर सीधा सीधा कानूनी कार्रवाई यानी कि लीगल एक्शन किया जा सकेगा। और Twitter ने इसकी सफाई दी है कि इन्होंने चीफ कंप्लायंस ऑफिसर जो है अपॉइंट किया है और जल्दी ये I T ministry से इसको शेयर कर देंगे। तो इसकी कुछ कंडीशंस भी थी कि जो चीफ कंप्लायंस ऑफिसर है तो ये जो है India का होना चाहिए, साथ में इनका एम्प्लॉय भी होना चाहिए। तो देखिए, जो ये Twitter ने ऐसा किया है, देखिए मामला क्या है, मामला ये है कि अगर कोई ऐसी चीज़ किसी भी सोशल मीडिया पर शेयर की जाती है जो कि लॉ के खिलाफ है, तो उसकी शिकायत कहाँ करें। अभी तक India में यही समस्या आ रही थी कि अगर मान लीजिए किसी के खिलाफ कोई गलत चीज़ कही गई है, तो क्योंकि वो चीज़ किसी पर्टिकुलर पर्सन द्वारा कही गई है तो उस पर कार्रवाई होती थी अगर कुछ अनलॉफुल कहा गया हो तो। लेकिन जिसके खिलाफ ये चीज़ बोली गई है वो कहाँ पर कार्रवाई करे, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने कहा था कि वो अपने कंप्लायंस ऑफिसर्स की एक टीम जो है वो तैयार करे, जो कि इस चीज़ का ध्यान रखें कि किसी के खिलाफ अगर कुछ गलत कहा गया है तो उसको किस तरह से उसकी कंप्लेन को एड्रेस कैसे करना है उस व्यक्ति की जिसके खिलाफ कुछ कहा गया है और वो गलत है जो कहा गया है, तो उसको एड्रेस करने के लिए इन्होंने ऑफिसर्स की टीम बनाने को कहा था गवर्नमेंट ऑफ India ने नए I T कानूनों के तहत, जो कि इन्होंने नहीं किया। इसी वजह से इन पर जो है ये लीगल एक्शन अब हो पाएगा और इन्होंने अपना इंटरमीडिएरी स्टेटस खो दिया है। देखिए, इंटरमीडिएरी स्टेटस का मतलब है कि अगर जैसे कि हम कुछ टाइप करते हैं इस किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पर अपने स्टेटस पर, तो जो जैसे कि Twitter है, Twitter एक इंटरमीडिएरी यानी कि बीच एक मीडियम का एक एक माध्यम का जरिया बनता है हमारी बात को कहने का। तो अगर हम कुछ गलत कहते हैं तो हमारे खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन यहाँ पे अगर अगर Twitter ने अपना इंटरमीडिएरी का स्टेटस खो दिया है तो अब Twitter के ऊपर डायरेक्ट कार्रवाई होगी, हमारे पर होगी लेकिन वो बाद में होगी। तो Twitter को इंटरमीडिएरी स्टेटस जो है इसने लूज़ कर दिया है। तो इसका मतलब यही है कि जो Twitter पर कोई भी बात कोई कहेगा तो अब सीधे सीधे Twitter पर भी कार्रवाई होगी, ऑफ कोर्स उस पर्टिकुलर व्यक्ति पर तो कार्रवाई होगी ही होगी। हालांकि Twitter ने इसको कहा है कि हम कंप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं।
अब देखिए, जैसा मैंने कहा कि ये इंटरमीडिएरी स्टेटस खोने का मतलब क्या है Twitter के लिए, तो देखिए I T act दो हज़ार के सेक्शन उन्यासी के तहत जो Twitter है वो लीगल एक्शन के लिए ओपन हो जाएगा किसी भी थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन, डाटा या कम्युनिकेशन लिंक के द्वारा। अगर Twitter पर कोई भी ऐसी चीज़ जो कि अनलॉफुल है, देश में दंगा भड़काने की आ, कोशिश करती है, तो उस केस में Twitter को सीधा सीधा जो है लीगल एक्शन के लिए बुलाया जाएगा, कानूनी कार्रवाई की जाएगी जैसा मैंने कहा, और क्रिमिनली रिस्पॉन्सिबल होगा अपने कंटेंट के लिए। कोई भी कहीं से भी Twitter पर कोई ऐसी जानकारी डालता है जो कि अप्रोप्रिएट नहीं है देश के देश के लिए, तो सीधे सीधे अब Twitter पर कार्रवाई की जाएगी। और लेकिन एंड यूज़र के लिए जो है इसका कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। हुआ है कि अभी कल ही दो दिनों से एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें एक एल्डर मुस्लिम, इनको जो है बहुत बुरी तरीके से बीट किया जा रहा था उत्तर प्रदेश के गाज़ियाबाद डिस्ट्रिक्ट में पाँच जून को। और बताया जा रहा था कि क्योंकि ये वीडियो वायरल हो गया था तो इसमें बताया जा रहा था कि इनको ऐसा कहा गया है कि आप जय श्री राम के नारे लगाइए क्योंकि ये मुस्लिम हैं, और क्योंकि इन्होंने नारे नहीं लगाए इस वजह से इनको पीट दिया गया। लेकिन ये क्लेम बाद में पुलिस ने बताया कि ये क्लेम बिल्कुल गलत था, इसी वजह से। और इसको फैलाने में Twitter ने सबसे बड़ा काम किया। Twitter में बहुत सारे बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो को शेयर किया, साथ में अपने अपने मैसेजेस पोस्ट किए, जिसकी वजह से ये एक हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक वाला केस बन गया। और इसी वजह से जब पुलिस को पता चला तो एक एफ I R सीधा सीधा लॉन्च हो गई पंद्रह जून को Twitter के खिलाफ, क्योंकि Twitter पर ही ये मुहिम चलाई जा रही थी और Twitter ने कोई भी ऐसा जो है तरीका नहीं अपनाया जिससे कि उन मैसेजेस को जो फैलाए जा रहे थे रॉन्ग वे में उनको हटाया जा सके। डिनाई कर दिया गया पुलिस के द्वारा, गाज़ियाबाद पुलिस के द्वारा। जैसा लीगल इम्यूनिटी का मतलब है कि अब इन्होंने इंटरमीडिएरी यानी कि एक माध्यम का रिसोर्स खो दिया है और अब हम इन पर लीगल एक्शन कर सकते हैं। जैसा हम बार बार बात कर रहे हैं, कोई भी इन्फ्लेमेटरी ट्वीट होगा तो उस पर जिम्मेदार कौन होगा? Twitter. और इसी के लिए इस, इस पर जो है एफ I R करी है, और इसलिए करी है क्योंकि इन्होंने मिसलीडिंग कंटेंट को हटाया नहीं जो कि इतने दिनों से वायरल हो रहा था। साथ साथ कुछ पॉलिटिशियंस और जर्नलिस्ट पर भी जो है ये कार्रवाई हुई है कम्युनल सेंटिमेंट्स को भड़काने की। अब देखिए इंटरमीडिएट स्टेटस क्यों लिया गया है, तो ऐसा Ministry of Electronics and Information Technology Minister Ravishankar Prasad ji ने कहा है कि Twitter ने कंप्लाई नहीं किया अपना इंटरमीडिएट गाइडलाइंस जो कि छब्बीस ऑफ मई को ख़त्म हो गया था, उसके बावजूद भी इन्होंने अपने ऑफिसर सेलेक्ट नहीं किए। इनको मल्टीपल अपॉर्चुनिटी दी गई लेकिन इन्होंने इसको जो है माना नहीं, तो ये नॉन कंप्लाई हो गया। ये एड्रेस नहीं कर पाए ग्रीवेंसेस को यूज़र्स के, और अब देखिए, इनको ये मानना होगा जो भी लॉ ऑफ the land है, जिस देश में Twitter काम करता है, इसको ये मानना होगा कि यहाँ का जो कानून है उसको ये उसी के अकॉर्डिंग ये चलेगा। कि ये खुद भी फ्री स्पीच का एक सबसे बड़ा माध्यम माना जाता है Twitter, सभी लोग ट्वीट करते हैं, लेकिन इन्होंने इंटरमीडिएट गाइडलाइंस को नहीं माना, इसलिए इनका स्टेटस जो है ये छीन लिया गया है। अब न्यू I T rules क्या है, तो देखिए न्यू I T rules के तहत जैसा मैंने आपको बताया कि ये पच्चीस मई तक इनको कंप्लाई करना था और इसके तहत इनको एक कोई भी कंप्लेंट आने के लिए ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म तैयार करना था और एक ग्रीवेंस ऑफिसर का नाम देना था चौबीस घंटे के अंदर, और कि कोई भी कंप्लेन अगर किसी की आती है Twitter पर तो उसको पंद्रह दिनों में कंप्लेन को सुलझाया जा सके, उसका किस तरीके से वो सुलझाएगा वो सब चीज़ें बताई गई थी। और पाँच June को इसी इसी के तहत पाँच June को सेंटर ने फाइनल नोटिस Twitter को भेजा था कि अभी तक इन्होंने स्टैट्यूटरी प्रोविजंस नहीं किए और अगर ऐसा नहीं करेगा तो इंटरमीडिएट स्टेटस को खो देगा। तो गवर्नमेंट ने ऐसा बिलीव किया है कि जिन्होंने भी नहीं किया तो उन्होंने इंटरमीडिएट स्टेटस खो दिया, और ये Twitter पर पहली बार हुआ है जब ये इंटरमीडिएट स्टेटस इसने खो दिया है और इसके तहत इंडियन पीनल कोड के तहत ये कार्रवाई हुई है। और इसके बाद Twitter पहली बार ऐसा एक फर्स्ट अमेरिकन प्लेटफॉर्म हो गया है जिसने सेक्शन उन्यासी I T act का। अब देखिए, सवाल यह है कि बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने क्या कोई अपना स्टेटस खोया है, जैसे यूट्यूब, गूगल, फेसबुक। तो जैसे बात करें कि इंस्टाग्राम की, फेसबुक, व्हाट्सएप की, तो इन्होंने तो इम्यूनिटी अपनी रखी है क्योंकि इन्होंने सारे के सारे रूल्स मान लिए थे। इन्होंने अपने ऑफिसर्स, ग्रीवेंस ऑफिसर जो कि पब्लिक की कंप्लेंट्स को हैंडल करेगा पंद्रह दिनों में, और मई एंड तक इन सभी ने गूगल, फेसबुक, व्हाट्सएप ने अपनी सारी डिटेल्स I T ministry को सबमिट कर दी थी, तो इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई है। और एक June को व्हाट्सएप ने परेश बी लाल, इनका नाम ग्रीवेंस ऑफिसर के तौर पर दिया था, और आठ June को फेसबुक ने दिया था स्फूर्ति प्रिया जी का नाम उनके ग्रीवेंस ऑफिसर के तौर पर उनकी वेबसाइट पर। तो ये थी सारी डिटेल्स। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।